हेलो एवरीवन सो आज मैं फ़र्स्ट टाइम एवर cheese paratha बना रही हूँ। बहुत मन था तो सोचा आज ट्राई कर ही लेती हूँ। तो मैंने पहले आटा गूंद लिया था चीज़ का स्लाइस ले लिया एक एंड थोड़ा सा ऑरिगेनो थोड़ा सा चिली फ्लेक्स तो यहाँ पर मैंने पहले एक आटा का लोई बना लिया, फिर उसको आटा में अच्छे से रोल करके यहाँ पर मैं पराठा का पहले बना रही हूँ। तो यहाँ पर बहुत सारा मैंने वीडियोज़ देखा था, उसमें गोल रोटी या पराठा टाइप का बना सकते हो। प्लीज़ डोंट जज मी मेरा रोटी का शेप कभी अच्छा नहीं आता है। Since I told you guys कि मैं अभी रिसेंटली कुकिंग शुरू की हूँ, इसलिए मैंने ये चैनल भी खोला है। तो ये मेरा लाइक थोड़ा रेक्टेंगल थोड़ा स्क्वायर शेप में बन गया है। फिर जैसे ही ये रेडी होता है, फिर इसके ऊपर मैं ना जो चीज़ स्लाइस है वो रख देती हूँ। चीज़ स्लाइस ऊपर से रखने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा ऑरिगेनो स्प्रेड किया और फिर ऊपर से थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी डाला। एंड फिर हमें क्या करना है ना, चारों साइड से रोटी को चीज़ के ऊपर ऐसे कवर करके अच्छे से फिर उसको बेल लेना है। तो मैंने आटा थोड़ा सा उसके ऊपर स्प्रेड किया, फिर बेलना शुरू किया। तो यहाँ पर मैंने एक थोड़ा गड़बड़ कर दिया था और जितना साइज़ का चीज़ है ना, उससे थोड़ा आप ज़्यादा बनाओ। यहाँ पे मैंने रोटी थोड़ा ज़्यादा ही बड़ा कर दिया था, मुझे लगा था ठीक है ना, एक बड़ा cheese paratha बन जाएगा, तो उस चक्कर में थोड़ा ज़्यादा ही बड़ा बन गया है। जैसे ही पराठा बन के रेडी होता है, यहाँ पर मैंने क्या किया, तवा में थोड़ा तेल लिया। तो तेल यहाँ पे मैंने पाँच से छः टेबल स्पून लिया था, थोड़ा एक्स्ट्रा डालना है। और फिर जैसे ही तेल गर्म होता है, उसको मैंने अच्छे से पूरे तवा में स्प्रेड कर दिया था। और फिर जैसे ही तेल हल्का गर्म होता है, उसके बाद मैंने मीडियम फ्लेम पर पराठा जो मैंने बेल के रखा था, उसको ऊपर से डाल दिया। तो गाइज़ जैसे एक साइड कुक हो जाता है, फिर से हम इसको फ्लिप करके कुक करते रहेंगे, कम से कम तीन से चार बार और डेढ़ से दो मिनट के लिए। बहुत ही अच्छा बना है गाइज़ I know shape उतना अच्छा नहीं लग रहा है, ना ही उतना अच्छा दिख रहा है बट बहुत ही चीज़ी चीज़ी फुल ऑरिगेनो अच्छा फ्लेवर आ रहा था। तो मैं डेफिनेटली आपको रिकमेंड करती हूँ, आप ट्राई करो। मैंने भी फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया, भले शेप अच्छा नहीं आया, लेकिन टेस्ट में बहुत सही है। तो मैं डेफिनेटली रेट करूँगी फाइव आउट ऑफ़ फाइव अगर आपको मेरे कॉन्टेंट अच्छे लगते हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।